मास्पा सरकार की नगरपईशे शोलन में मनुनित पाइशत ने पद्वग गोपिनेता की श्वपत रहन की स्टियम, सोलन, आशितोष, गरगने मनुनित चार पाइशत पर साहनी, शेलेंदर गुपता, गौरब कश्वप और नरेश गांधी को निगम में सब दिलाई सब सब पर नगरपईशित के मनुनित पाइशत ने कहा कि हम सबसका साथ सबका विकास के तहद अपने नगर का विकास करेंगे सदन में पूर बहुमत होने के बाबसूद हम विरोधी दलों के पारश्टों से बात कर हर बाट की समस्या को जड़ से खतम करने का प्रयास करेंगे बहुत बढ़ गया है और हीमाचल में इस शेहर का दूसरा नंबर है कोने कोने में क्यास मस्या है वार के हर भाग में क्यास मस्या है उसकी जानकारी नगर परशिद को इन मनोनीच सदस्यों दोरा मिलेगी उसका मस्याओं कैसा समाधान किया जाए हम इनके सुझाओ भी हमें मिलेंगे जो नगर परिशद में मनोनित्स दस्य हैं ये सरकार और जनता के बीच की कड़ी होती है और जो परशाशन को ये रिप्रेजन्ट करते हैं प्रदिर नित्यों करते हैं सरकार की नितियां है जो उनकी पाशितों को आज गोपनियता और पद की स्वर्प दिलाई गई इस मौके पर नगर परिशद और द्यक्षि देविंदे ठाकूर ने कहा कि आस परदिर शिरकार त्वारा मनुनित्स पाश्दों को गोपनियता और पद की शपत दिलाई की और उन्हें बिदाया गया कि वह एक मेहत्पुन जिम्यवारी क्रेहन कर चुके हैं और वहनेगर पाश्यत और सोलनवासियों के बीच की एक महत्पुरण कड़ी है और उनका सोलनवी विकास में एहम योगदान होने वाला है उन्हाने कहा कि चार पाश्यतों के मनोनित होने से भास्पाश्यतों की संक्या अप 15 अब सभी पाशिक मिलकल सोलन को विकास के पत्पर आगे लेग जाएंगे और शेहर वासियों को किसी भी तरह की असुविदा ना हो इसका पूरा ख्याल रखने का प्रयास किया जाएगा जैसा कि आपको सभी को विदित है कि नगर परिशद पालिका सोलन के चार नए मेंबर्स को सरकार द्वारा नॉमिनेट किया गया है तो उनको एस पर रूल्स और मिंस्पल एक्ट और रूल्स के मताबिक जो है आज विदी पूर्वक उनको शबत दिलाई गई और आज उस शबत के उपराद पो नए मेंबर्स जो है आज पर नॉम्स आज पर रूल्स नए मेंबर्स के रूप में मनुनित हो गए है आपको बता दें कि इस सपस समारों में कॉंग्रिस के पाईशद अनुपस्तित रहे जिससे पता चलता है कि नगरपईशद बने चाहे दो वर्ष होने वाले हैं लेकिन अभी तक नगरपईशद में रासनीती अभी तक खावी है वहीं मनुनित पाईशद सदन की कारवाही में जनता से जुड़े मुद्दे उठा सकते हैं वो प्रशन पूस सकते हैं हलंकि परस्ता पारित होने के लिए इनका मत नहीं किना जाता है